जय हिंद साथियों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। प्री 2016 पेंशनर्स का बैंकों से स्पर्श में माइग्रेशन लगातार हो रहा है, लेकिन पेंशनर्स बैंक से स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद पेंशन डाटा VERIFICATION यानी जितनी भी डिक्लेरेशंस है उनको एक्सेप्ट नहीं करते और डिक्लेरेशन एक्सेप्ट जब तक नहीं करेंगे तो पीपीओ जनरेट नहीं होगा। तो आज मैं इस वीडियो में आपको एक LIVE DEMO के तौर पर यह बताऊंगा कि किसी भी पेंशनर का यदि बैंक से स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है तो इस वीडियो में बताई गई आप कार्रवाई पूरी कर लें, तभी आपका स्पर्श का काम स्टार्ट होगा, जिसमें आप LIFE CERTIFICATE जमा कर सकते हैं, आप उसमें से पेंशन स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं, पीपीओ डाउनलोड कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट डिक्लेरेशन सबमिट कर सकते हैं, साथ ही साथ जो आपके इंटाइटलमेंट है उनको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, फॉर्म 16 भी आपको वहाँ से मिलेगा। तो आइए सबसे पहले आप जैसा स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि आपका जब माइग्रेशन हो जाएगा तो उसके बाद आपको इस प्रकार के एसएमएस का इंतजार करना है और ये एसएमएस आपके माइग्रेशन के बाद 15 से 20 दिन के बाद में ये एसएमएस आपको मिलेगा, जिसमें आपका नाम और आपका अकाउंट हैज बीन क्रिएटेड यानी स्पर्श में आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है। इससे पहले भी एक दो एसएमएस मिलेंगे जिनको आप केवल पढ़ सकते हैं और मेन एसएमएस आपका यही रहेगा जिसमें आपकी पेंशनर आईडी 12 डिजिट की पेंशनर आईडी होगी, वही आपका स्पर्श का पीपीओ नंबर भी होगा। आगे लिखा रहेगा कि स्पर्श में लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आप दी गई वेबसाइट पे क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं और साथ ही साथ आप नज़दीक के पेंशन सर्विस सेंटर में जाके अपने अकाउंट क्रेडेंशियल, यहाँ पे यूजर नेम होगा जो आपका 12 डिजिट का स्पर्श का पीपीओ नंबर और उसके पीछे जीरो वन फोर्टीन डिजिट का आपका स्पर्श का यूजर नेम होगा। साथ ही साथ यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पासवर्ड भी आपको एसएमएस के जरिए मिल जाएगी। इन दोनों यूजर नेम और पासवर्ड के जरिए आपको फर्स्ट टाइम स्पर्श में लॉगिन करते हुए अपने डिफ़ॉल्ट पासवर्ड को चेंज कर लेना है और जो आपका लेटेस्ट पासवर्ड होगा उसी के साथ आपको फिर से स्पर्श में लॉगिन करना है। Sparsh dot defence pension dot G O V dot in ये स्पर्श की वेबसाइट है। इसको जब आप ओपन करेंगे तो होम पेज पे आपको एक अलर्ट दिखाई देगा जो कि आपके LIFE CERTIFICATE से जुड़ा हुआ अलर्ट है। यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और अपने स्पर्श के यूजर नेम और पासवर्ड के जरिए यहाँ से स्पर्श में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन के बाद एक अलर्ट और आएगा जिसमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि अभी आपका स्पर्श में जो डाटा है वो केवल रीड ओनली मोड में है, यानी आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं और स्पर्श के डाटा में क्या गलतियां हैं उनको नोट कर सकते हैं। एक बार आपको अपनी सभी डिक्लेरेशंस यहाँ से सबमिट करनी होगी। उसके बाद आप मैनेज प्रोफाइल के ज़रिए अपनी गलत जानकारियों को अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगी आपकी एक्नॉलेजमेंट, जो कि सबसे पहली एक्नॉलेजमेंट रहेगी वो रहेगी आपकी undertaking of refund of excess payment, यानी पीसीडीए द्वारा आपको यदि गलती से एक्सेस पेमेंट किया जाता है तो आप उसको रिफंड करेंगे, वो आपसे यहाँ पे अभी साइन करवाया जा रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दूसरी एक्नॉलेजमेंट आएगी consent for receiving notification on mobile number and email ID. इस पर जो भी आपको नोटिफिकेशन भेजता है उसके लिए आप एग्री हैं, इसलिए यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। तो एक वन टाइम ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर भेज दिया गया है। उस ओटीपी को आपको नोट करना है और यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट के विंडो में वैलिडेट ओटीपी में एंटर करने के बाद प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद कंफर्मेशन आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप डिक्लेरेशन को सबमिट करना चाहते हैं, तो आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद एक एक्नॉलेजमेंट आएगा कि आपका डाटा सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और ये प्रोसेसिंग में जा चुका है। अब आप जैसे ही यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से स्पर्श के लॉगिन विंडो से लॉग आउट हो जाएंगे। तो हम ओके पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि स्पर्श से हम लॉग आउट हो चुके हैं। अब क्या करना है कि दोबारा से हमें स्पर्श के यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ फिर से लॉगिन करना है। अब हम दोबारा से स्पर्श में लॉगिन हो चुके हैं और स्पर्श में सबसे बड़ी समस्या है कि जो हमारा आधार नंबर है वो अपडेट नहीं पाया जाता है और वही अलर्ट लॉगिन करते ही आ चुका है, your Aadhaar number is not registered with Sparsh, to avail services on Sparsh kindly provide your Aadhaar number. तो आधार नंबर के लिए आधार डेमोग्राफिक वैलिडेशन भी मैच करना चाहिए। जो आधार में नाम है वो स्पर्श के प्रोफाइल में जो नाम है वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे हम प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो इसके बाद आधार नंबर एंड कंसेंट पूछा जाएगा। तो यहाँ पे आधार नंबर एंटर करने के लिए विंडो आ रहा है। उसके बाद में आपको कंसेंट में यस करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो अब हम यहाँ पे आधार नंबर एंटर करते हैं। तो जैसे ही हमने आधार नंबर एंटर किया और स्क्रीन पे क्लिक किया तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि Aadhaar demographic validation validated successfully. ये सबसे बड़ी बात है कि हमारे आधार की जो डिटेल्स है वो स्पर्श के साथ में यदि मैच कर जाए तो काफ़ी हद तक समस्याएं कम हो जाती है।
नहीं तो यदि आधार डेमोग्राफिक वैलिडेशन फेल हो जाता है तो या तो आधार में नाम सही करवाना पड़ता है या फिर रिकॉर्ड ऑफिस को आधार भेजना पड़ता है ऑनलाइन, तो रिकॉर्ड ऑफिस द्वारा इस आधार को स्पर्श के पोर्टल में अपडेट किया जाता है। अब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं और इसके बाद जो कंसेंट है हमारा, उस कंसेंट पे यस पे क्लिक कर देते हैं और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। एक एक्नॉलेजमेंट आ चुका है जिसमें लिखा हुआ है your service request has been registered with token number. एक टोकन नंबर मिल चुका है। Kindly note the token number for future reference. ये आधार नंबर अपडेट करने के लिए टोकन है जो हमारा ट्रैक रिक्वेस्ट में हमें मिलेगा। आधार नंबर अपडेट करने की रिक्वेस्ट जा चुकी है और ये सबमिट भी हो चुकी है। अब हम चलते हैं ट्रैक स्टेटस में कि वहाँ पे रिक्वेस्ट का स्टेटस क्या दिखा रहा है। तो ये ट्रैक स्टेटस है। यहाँ पे यदि रिक्वेस्ट के आगे देखेंगे स्टेटस तो अभी ये ब्लैंक आ रहा है। ये दो तीन दिन में यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, प्रोसेस्ड लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद यदि आपको स्पर्श में अपना डिजिटल LIFE CERTIFICATE जमा करना है तो आप डायरेक्टली कर सकते हैं। अब यहाँ से एक काम इम्पोर्टेंट कर लेना है, अपने LIFE CERTIFICATE की डेट चेक कर लेना है। आपको होम पेज पर भी यहाँ पे LIFE CERTIFICATE और आइडेंटिफिकेशन टैब दिखाई देगा, नहीं तो आप लेफ्ट साइड में जो तीन लाइन है इसके ऊपर क्लिक करते हुए भी LIFE CERTIFICATE oblique identification में जा सकते हैं। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, नीचे यहाँ पे हम देखेंगे तो आइडेंटिफिकेशन डेट एक नवंबर 2022 को हुआ था और आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट 30 नवंबर 2023 है, यानी 30 नवंबर 2023 तक इनको LIFE CERTIFICATE जमा करना था, लेकिन डेट ओवर हो चुकी है, इसलिए जल्द से जल्द डिजिटल LIFE CERTIFICATE इनको इस वर्ष में जमा कर देना चाहिए। तो साथियों, ये थी पेंशन डाटा वेरिफिकेशन की पूरी प्रोसेस। प्री 2016 के लिए ये डिक्लेरेशन सबमिट करने का काम ज़रूरी है, हर एक पेंशनर को करना चाहिए, तभी उनको स्पर्श का प्रोफाइल दिखाई देगा, पीपीओ डाउनलोड होने के लिए अवेलेबल होगा, पेंशन स्लिप मिलेगी, सब कुछ काम तभी कर सकते हैं। तो जो जानकारी मैंने इस वीडियो में आप सबको LIVE DEMO के तौर पे दी, मैं आशा करता हूं कि सबको समझ में आ गई होगी। और वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और स्पर्श और एक्स सर्विसमैन और सर्विंग सोल्जर्स के कल्याण से जुड़ी हुई जानकारियाँ पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लें। जय हिंद साथियों।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.